नमस्कार। आज पूरा विश्व परेशान है, सभी लोग दुखी हैं, लेकिन दुख का कारण क्या है? दुख का तो अभी तात्कालिक कारण आप सभी समझ रहे हैं। दुख का जो ये तात्कालिक कारण है, यह स्पेसिफिक रीजन है ये, लेकिन वास्तव में अगर हम जनरलाइज करें तो दुख का कारण होता क्या है? तो दुख का कारण होता है जिन चीज़ों को हम चाहते हैं, जिन चीज़ों की हम कामना करते हैं, वो हमें नहीं मिले और जिसे हम नहीं चाहते हैं वो हमको मिल जाए। इसके अलावा दुख का और कोई कारण ही नहीं होता है। जो हम चाहते हैं वो नहीं मिले और जो हम नहीं चाहते हैं कि हमको मिले वही चीज़ हमको अगर मिल जाती है तो हम दुखी हो जाते हैं। और दुख के इस कारण को स्पष्ट रूप से आज से 2700 साल पहले, करीब करीब 3000 वर्ष पहले कपिल ने अपने फिलॉसफी सांख्य दर्शन, जिसे samkhya yoga के नाम से भी जाना जाता है, में स्पष्ट रूप से लिख दिया था कि दुख का कारण क्या है। दूसरी बात कि दुख का सोर्स क्या होता है, pain हमें कहाँ से मिलता है, कौन-कौन से ये सोर्स हैं जो हमें दुखी करते हैं। तो उन्होंने तीन सोर्स की भी चर्चा की है। देखिए, दुखों से अगर हम मुक्त होना चाहते हैं, अपने जीवन को सुखी बनाना चाहते हैं, सफल बनाना चाहते हैं, और जो जो चीज़ हम चाहते हैं वो हम चाह जिन चीज़ों की हम कामना करते हैं और हम चाहते हैं कि वो चीज़ हमें मिले, तो हमें पहले दुख के सोर्स को जानना पड़ेगा और फिर उसका सॉल्यूशन करना पड़ेगा। तो samkhya philosophy में दुख का सोर्स, कारण और उसका सॉल्यूशन क्या होगा, उसका समाधान क्या होगा, उसको बड़े स्पष्ट शब्दों में लिखा हुआ है। और ये इतना महत्वपूर्ण फिलॉसफी है कि samkhya yoga की चर्चा गीता में भी बार बार हुई है। सांख्य में गीता की चर्चा एक बार भी नहीं हुई है, लेकिन गीता में samkhya yoga की चर्चा बार बार की गई है। इसी से पता चलता है कि सांख्य का महत्व कितना अधिक है। लेकिन सांख्य को जब तक हम अपने व्यवहारिक जीवन में नहीं उतारेंगे, सिर्फ हम उसको पढ़ेंगे विद्वानों की तरह, लेकिन उसका जब तक अपने व्यवहारिक जीवन में, प्रैक्टिकल लाइफ में जब तक हम उसके सिद्धांतों का पालन नहीं करेंगे, हमारा जीवन सुखी नहीं हो सकता। तीन सोर्स बताए गए हैं सांख्य में। कपिल ने तीन सोर्सों की चर्चा की है, तीन स्रोतों की चर्चा की है, जिसको उन्होंने तीन कैटेगरी में रखा है: आत्मिक दुख, भौतिक दुख और दैविक दुख, जिसको दैविक, दैहिक, भौतिक भी हम लोग बोलते हैं।
दैविक दुख का मतलब हुआ जो हमें नेचर से मिलता है, प्रकृति से मिलता है। ऐसे सारे दुख को उन्होंने रखा है दैविक दुख के श्रेणी में। जैसे अर्थक्वेक, भूकंप आता है, ज्वालामुखी फटती है, सुनामी आता है, चक्रवात या साइक्लोन का असर हुआ, इन सारे दुखों को उन्होंने दैविक दुख में रखा है जो हमारे कंट्रोल से बाहर होता है। लेकिन इस तरह का दुख मनुष्य को बहुत ही कम मिलता है। दैविक दुख मनुष्य को बहुत कम मिलता है। रोज रोज भूकंप नहीं आते हैं, ज्वालामुखी नहीं फटती है, तूफान भी रोज रोज नहीं आता है, और इन दुखों का हमारे पास कोई सॉल्यूशन भी नहीं होता है। सुनामी आएगी तो हमें उसको झेलना पड़ेगा, हमें उन, हम उससे बचने का उपाय कर सकते हैं, उसको रोकने का उपाय हम नहीं कर सकते हैं। भूकंप को रोकने का भी उपाय हम नहीं कर सकते हैं। बचने के लिए ऐसे हालात में हम रह सकते हैं कि उसका असर कम से कम हमारे ऊपर पड़े, लेकिन ये दुख बार-बार नहीं आता है। हम ये मान सकते हैं कि एक मनुष्य को लाइफ में जितना भी दुख मिलता है, हम मेजोरिटी की बात कर रहे हैं, उसमें से दो तीन या मैक्सिमम पाँच परसेंट ही दुख ऐसा होगा जिसको हम दैविक दुख के श्रेणी में रख सकते हैं। दूसरा दुख उन्होंने भौतिक दुख कहा है। भौतिक दुख का मतलब हुआ जो दुख हमें दूसरे मनुष्यों से मिलता है या जानवर से मिलता है, यहाँ तक उसमें चर्चा की गई है जो मच्छरों से मिलता है, डेंगू, मलेरिया, ये सब बीमारी फैलाने वाले जितने भी जीव जंतु हैं, इन सबको उन्होंने भौतिक दुख की श्रेणी में रखा है। मतलब इसका का, नेचर क्या होगा, ये सामाजिक हो सकता है, राजनीतिक हो सकता है, आर्थिक हो सकता है। इन सभी चीज़ों के कारण कोई मनुष्य के चलते हमको दुख मिल सकता है। जिस समाज में हम रहते हैं वहाँ पर कुछ ऐसे काम हो जाए जिसके चलते हमको तकलीफ हो, दुख मिले, तो ये दुख हमको मिलता है और ये थोड़ा ज़्यादा मिलता है। दैविक दुख से ये दुख थोड़ा ज़्यादा होता है। हम बोल सकते हैं कि एक आदमी को अपने जीवन में दस परसेंट दुख इस वजह से भी मिलता होगा। तो ये दोनों दुख, दैविक और भौतिक दुख, पंद्रह प्रतिशत से ज़्यादा इंसान को नहीं मिलता है। पंद्रह परसेंट ही हमारे जीवन में ये दुख हमको सहना पड़ता है और मिलता भी है। बाकी पचासी, एट्टी फाइव परसेंट जो दुख है वो है आत्मिक दुख, सेल्फ क्रिएटेड प्रॉब्लम। अपने व्यवहार से, अपने आदतों से, अपने आचरण से अपने लिए हम दुख का कारण पैदा करते हैं। आज के डेट में इसको हम आप लाइफ स्टाइल भी बोल सकते हैं। अपने लाइफ स्टाइल की वजह से, अपने खाने पीने की हैबिट की वजह से हम अपने लिए पहले दुख का कारण पैदा करते हैं और फिर उस दुख से निपटने के लिए उपाय करते रहते हैं। और पचासी, एट्टी फाइव परसेंट दुख हमारा सेल्फ क्रिएटेड प्रॉब्लम होता है। और जब 85% दुख हमारा सेल्फ क्रिएटेड है तो 85% happiness, खुशी हमारे हाथ में है। अगर हम जान जाएं कि हमारे किस व्यवहार की वजह से, किस कारण से, किस आचरण की वजह से ये तकलीफ हो रही है, ये दुख हो रहा है, तो हम उसको दूर करना, यानी अपने दुखों को दूर करना मनुष्य के हाथ में 85% है। हम दैविक दुख को नहीं दूर कर, दूर कर सकते, भौतिक दुख भी हम मान लेते हैं चलिए हमारे कंट्रोल में नहीं है, तो 15% दुख हमको मिल रहा है जो दिन रीजन से, लेकिन 85% तो हम अपने दुख को कम कर सकते हैं, 80% 85% हम अपने तकलीफ को कम कर सकते हैं। तो हम जो इस सीरीज में चर्चा करने जा रहे हैं आपसे, ये इस 85% दुख के बारे में ही हम लोग चर्चा करेंगे। आगे उन्होंने इसको दुख त्रया, इसके पहले ही श्लोक में लिखा गया है दुख त्रयाभिघातात, यानी तीन तरह के दुख मनुष्य को होते हैं। और ये करीब करीब उसके बाद के सभी ग्रंथों में, सभी किताबों में इन तीनों दुखों की चर्चा की गई है। अब आत्मिक दुख को भी उन्होंने दो श्रेणी में रखा है। देखिए कितना रेशनल और कितना साइंटिफिक है ये। आत्मिक दुख को भी उन्होंने दो श्रेणी में रखा है, एक शारीरिक और दूसरा मानसिक। आज मनुष्य मानसिक दुख से ज़्यादा परेशान है, मेंटल प्रॉब्लम से ज़्यादा परेशान है, साइकोसोमेटिक डिजीज से परेशान है। साइकोसोमेटिक डिजीज का मतलब क्या हुआ? मनोदैहिक बीमारी का मतलब क्या हुआ? कारण दिमाग में है, लक्षण शरीर पर दिखाई देता है। और उन्होंने इसको रखा है मानसिक दुख में, और आत्मिक दुख को फिर दुख कैटेगरी में रखा गया, मानसिक दुख और शारीरिक दुख। शारीरिक दुख के बारे में बताया गया है कि ये दुख शरीर में तीन तत्व जो होते हैं, वात, कफ, पित्त। शरीर में जो ये तीन पाए जाते हैं, वात, कफ, पित्त, इसके बीच में अगर असंतुलन होता है, इन ये अगर असंतुलित हो जाते हैं तो भिन्न भिन्न प्रकार के दुख शरीर में पैदा होते हैं। और इसका निजात, उससे निजात पाने के लिए हमारे पास आयुर्वेदिक तरीके उस समय थे। आजकल तो हमारे पास बहुत बढ़िया medical science, developed medical science है। उस ज़माने में आयुर्वेद, आयुर्वेद के आधार ही यही है कि तीनों में संतुलन कैसे स्थापित किया जाए। तो आयुर्वेदिक पद्धतियों से लोग इस शरीर, इस दुख को दूर कर सकते हैं। लेकिन मानसिक दुख, तो मानसिक दुख कैसे हम दूर करेंगे, अपने तनाव को, अपने डिप्रेशन को किस तरह से हम नियंत्रित करेंगे जिससे हम साइकोसोमेटिक प्रॉब्लम से भी निजात पा सकें और अपने लाइफ में हम कुछ भी करने में सफल भी हो सकें, जो हम चाहते हैं वो हमको मिल सके।
और जिससे, जिसको नहीं चाहते हैं उससे हम बच सकें। ये सबसे महत्वपूर्ण भाग है इस फिलॉसफी का, और आज के डेट में ये उतना ही रेलिवेंट है जितना ये 2500, 600, 700 साल पहले रेलिवेंट था। तो ये कौन-कौन से कारण हैं जो हमें मानसिक दुख देते हैं, इसको, इसकी चर्चा हम लोग एक-एक करके करेंगे। और फिर अगर उन नियमों का पालन करते हैं, इसीलिए मैं फिलॉसफी, जब भी इस फिलॉसफी की चर्चा करता हूँ, सांख्य दर्शन यानी science of success मुझे मैं बोलना इसे ज़्यादा पसंद करता हूँ। सफलता का सिद्धांत है। इन तकलीफ़ों को हम दूर करने के लिए उस पद्धति का इस्तेमाल कर सकते हैं, उस सिस्टम का इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे हमारा तकलीफ़ कम होता चला जाएगा और हम लाइफ में ज़्यादा से ज़्यादा खुश रह सकते हैं। तो सबसे पहली बात कि इस आत्मिक दुख के अंतर्गत आने वाले मानसिक दुखों से किस तरह से निजात पाएं।